नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने यूट्यूब चैनल math with bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये वीडियो SSC MTS 2021-22 के जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ स्टेट वाइज वैकेंसी, मतलब किस स्टेट में कितनी वैकेंसी है। अब इसके पीछे का रीज़न ये है कि यहाँ से आप एक्चुअल में समझ पाएंगे कि कहाँ का cutoff, किस स्टेट का cutoff बहुत ज़्यादा जाएगा और कहाँ का cutoff ठीक ठाक रहेगा, मतलब कौन से सेफ स्टेट रहेंगे आपके लिए और कहाँ पे डेंजर जोन रहेगा आपका, मतलब कौन से स्टेट ऐसे जहाँ पे cutoff बहुत ज़्यादा हाई चली जाएगी। क्योंकि इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने आपको बताया था कि जो स्टेट वाइज cutoff है वो स्टेट की वैकेंसी पे डिपेंड करेगा। अब अगर प्रीवियस ईयर को देख के कोई बता रहा है कि बिहार की cutoff इतनी जाएगी तो वो गलत बोल रहा है। हो सकता है 2020 में बिहार में वैकेंसी कम हो, अगर इस बार ज़्यादा होगी तो बिहार की cutoff बहुत ज़्यादा नहीं जाएगी। इस तरीके से हर एक स्टेट का आप लोग समझ सकते हैं। तो स्टेट वाइज वैकेंसी को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। वहीं से आपको एक आइडिया लगेगा कि किस स्टेट की cutoff कितनी रहेगी, मतलब कितना उसमें उछाल आएगा और कहाँ की cutoff जो है मैक्सिमम जाएगी। वीडियो के थ्रू आप सारा सिनेरियो समझ जाएंगे कि किस स्टेट की cutoff ज़्यादा जाएगी और किस स्टेट की cutoff कम रहेगी, मतलब ठीक ठाक रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देख पा रहे होंगे मैंने आपके सामने tentative vacancy for the post of multitasking staff and havaldar CBIC and CBN examination 2021 as on 25/4/2022, यानी कि 25/4/2022 तक की वैकेंसी की डिटेल ये है, यानी कि वैकेंसी अभी भी आपकी इंक्रीज हो सकती है। तो ये आपकी जो डिटेल है वो मल्टीटास्किंग की जो वैकेंसी है उसकी डिटेल है, ठीक है। और अभी मैं आपको हवलदार की भी इसके अगले वीडियो में बता दूंगा कि हवलदार की वैकेंसी किस स्टेट में कितनी है, ठीक है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे, रीजन वाइज भी समझ सकते हैं। अब जिन स्टूडेंट ने ऑल स्टेट प्रेफरेंस दिया उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, जहाँ पे मिनिमम cutoff जाएगी वहाँ पे उनका सिलेक्शन हो जाएगा। अब मान लेते पर्टिकुलर अगर आपने स्टेट सेलेक्ट किया है तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप देख सकते हैं। जैसे कि पंजाब में बात करें तो पंजाब में 7 वैकेंसी हैं, जम्मू कश्मीर में एक भी वैकेंसी नहीं है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अच्छे मतलब स्टेट कौन-कौन से हैं। जैसे प्रीवियस में भी दिल्ली में अच्छी वैकेंसी थी 2020 में, इस बार भी 2020 जो 21 है इसमें वैकेंसी ठीक ठाक है, 572 वैकेंसी है दिल्ली में। तो दिल्ली की cutoff बहुत ज़्यादा नहीं जाएगी, मतलब एवरेज cutoff आपकी रहेगी। उसी तरीके से राजस्थान में भी बहुत अच्छी वैकेंसी नहीं है, लेकिन हाँ बहुत कम भी नहीं, 103 वैकेंसी है, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूँ, जैसे वेस्ट बंगाल में आप लोग देख लो एक सौ सत्तासी वैकेंसी है, ठीक ठाक वैकेंसी। उड़ीसा में एक सौ बानवे वैकेंसी है। इसी तरीके से असम में आपकी कितनी वैकेंसी है, 142 वैकेंसी है, ठीक है। इसी तरीके से आप लोग देख पा रहे होंगे मध्य प्रदेश जो है, मध्य प्रदेश में 286 वैकेंसी है, वहीं छत्तीसगढ़ में कम वैकेंसी 28 वैकेंसी है। ऐसे महाराष्ट्र में देखो, महाराष्ट्र में 2020 में भी ज़्यादा थी और इस बार भी ज़्यादा है 426, तो यहाँ पर भी cutoff बहुत ज़्यादा नहीं जाएगी। ऐसे गुजरात में देख लो 202 वैकेंसी है, ठीक है। ऐसे आप देखो यहाँ पे आपकी तमिलनाडु, तमिलनाडु और पुडुचेरी में आपकी वैकेंसी, तमिलनाडु में कितनी वैकेंसी है? चार सौ सैंतीस, तो अच्छी खासी वैकेंसी है। कर्नाटका की अगर आप वैकेंसी देखो तो कितनी है? दो सौ अठारह। केरला की वैकेंसी कितनी है? तीन सौ तीन। जैसे कर्नाटका की वैकेंसी दो हज़ार बीस में बहुत ज़्यादा थी तो वहाँ की कट ऑफ सबसे कम गई है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। आप लोग सारा सिनेरियो समझ पा रहे होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आप रीजन वाइज भी दे सक, देख सकते हैं, जैसे एन डब्ल्यू आर रीजन में अट्ठावन है वैकेंसी, एन आर रीजन में सात सौ सत्ताईस वैकेंसी सबसे ज़्यादा इसी रीजन में है, ठीक है। उसके अलावा आपकी एन ई आर रीजन में कितनी एक सौ अट्ठावन, ई आर रीजन में तीन सौ इक्यानवे, एम पी आर रीजन में कितनी है तीन सौ चौदह, डब्ल्यू आर रीजन में आपकी छः सौ इक्यावन और एस आर रीजन में पाँच सौ पचपन, के के आर रीजन में पाँच सौ इक्कीस। टोटल जो वैकेंसी है वो कितनी है? तैंतीस सौ उन्नासी वैकेंसी। ये किसकी है? अठारह से पच्चीस एज ग्रुप में। उसके अलावा अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप में आप लोग देख पा रहे होंगे, अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप में कहाँ ठीक ठाक वैकेंसी है? दिल्ली में ठीक ठाक वैकेंसी है। उसके अलावा अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप में आपकी मध्य झारखंड में छिहत्तर वैकेंसी है, बाकी तो हर जगह बहुत कम है, ठीक है। उसके अलावा आप देखो महाराष्ट्र में बाईस वैकेंसी हैं। तो अगर अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप की बात की जाए तो आपकी दिल्ली में ठीक ठाक वैकेंसी है, उसके अलावा आपकी झारखंड में है और उसके अलावा आपकी महाराष्ट्र में, बाकी तो बहुत कम कम वैकेंसी है। तो यहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा कट ऑफ कितनी क्या जाएगी। तो टोटल आप लोग वैकेंसी एमटीएस की देख पा रहे होंगे छत्तीस सौ अट्ठानवे वैकेंसी है, जिसमें तैंतीस सौ उन्नासी वैकेंसी है अठारह से पच्चीस एज ग्रुप में और तीन सौ उन्नीस वैकेंसी है अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप में। टोटल कितनी है एमटीएस की वैकेंसी? छत्तीस सौ अट्ठानवे, ठीक है। अब देख लो कट ऑफ बहुत ज़्यादा कहाँ की जाएगी, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि पंजाब देख लो, पंजाब में सात वैकेंसी, तो जाहिर सी बात है कट ऑफ हाई जाएगी, ठीक है। इस तरीके से आप हिमाचल प्रदेश में देख लो तीन वैकेंसी, हरियाणा में वैकेंसी ही नहीं है, ठीक है, लद्दाख में भी वैकेंसी नहीं है, ठीक है। ऐसे आप देखो जैसे उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में टोटल कितनी वैकेंसी है? चार वैकेंसी, तो यहाँ की भी कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई जाएगी। बिहार में एक भी वैकेंसी ही नहीं है, ठीक है। ऐसे आप लोग देख लो जैसे कि यहाँ पे अंडमान निकोबार में तीन वैकेंसी है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है जहाँ पे कम वैकेंसी है वहाँ पे कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई जाएगी और जहाँ पे ठीक ठाक वैकेंसी वहाँ पे आपकी जो कट ऑफ है वो ऑन एन एवरेज रहेगी। जैसे इस बार सेफ कौन सा रहेगा, जैसे दिल्ली है, दिल्ली में कट ऑफ आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगी। उसी तरीके से आपको उड़ीसा में ठीक ठाक कट ऑफ देखने को मिलेगी। उसके अलावा आपको मध्य प्रदेश में ठीक ठाक कट ऑफ देखने को मिलेगी, महाराष्ट्र की कट ऑफ ठीक ठाक रहेगी, गुजरात की कट ऑफ ठीक ठाक रहेगी। इसी तरीके से तमिलनाडु की जो कट ऑफ है वो आपकी ठीक ठाक रहेगी, कर्नाटका की, केरला की ठीक ठाक रहेगी। तो ये जो है वो अच्छे स्टेट माने जाएंगे, मतलब यहाँ पे कट ऑफ आपको अमूमन ठीक ठाक देखने को मिलेगा। तो अगर इन स्टेट में पार्टिकुलर इन स्टेट को आपने चूज़ किया तो अच्छी बात है, अगर ऑल स्टेट प्रेफरेंस दिया तो सो फार सो गुड। अगर स्टेट को आपने प्रेफर किया तो अच्छी बात है आपके लिए, अगर ऑल स्टेट प्रेफरेंस दिया तो बहुत अच्छी बात है, जहाँ पे मिनिमम कट ऑफ होगी उससे आपको मतलब है, वहाँ पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मतलब जितने आपके मार्क्स होंगे, मार्क्स के अकॉर्डिंग जिस स्टेट से आप क्वालिफाई होंगे वहाँ पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये ओवरऑल वैकेंसी का डाटा है। ये डाटा आपको समझना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि यहीं से आप समझ पाओगे एक्चुअल में कि कहाँ की कट ऑफ जाएगी अच्छी, कहाँ की कट ऑफ बहुत ज़्यादा अच्छी जाएगी। मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी जाने का मतलब बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि सारा सिनेरियो आप समझ पाए होंगे। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।